नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड ग्यारहवीं बारहवीं के छात्रों के लिए चलेगा massive open online course. Jharkhand के ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र छात्राओं के लिए परीक्षा की तैयारी अब आसान हो जाएगी। एनसीईआरटी की पहल पर अब इन छात्र छात्राओं के लिए मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स का संचालन हो रहा है। इसके माध्यम से ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्र 28 कोर्स की पढ़ाई कर पाएंगे। इस माध्यम से पढ़ाई के लिए छात्र छात्रा 31 मार्च 2022 तक ऑनलाइन आवेदन कर अपनी इच्छा के अनुसार कोर्स में नामांकन ले सकेंगे। ऑनलाइन पढ़ाई संबंधित कोर्स के शिक्षक 31 मई तक कोर्स पूरा करा देंगे। सारे ऑनलाइन कोर्स निःशुल्क होंगे। ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं को उनकी जानकारी देने के लिए Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश जारी कर दिया है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के निर्देश पर जेसीईआरटी की निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी जिलों को निर्देश दिया है कि मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स या स्वयं आकांक्षी मन के लिए सक्रिय अधिगम का वेब अध्ययन पर एनसीईआरटी ने 28 ऑनलाइन कोर्स उपलब्ध कराया है। 10 फरवरी को बारिश। Jharkhand में एक बार फिर बारिश के आसार हैं। 10 फरवरी से राज्य के कुछ स्थानों पर बारिश हो सकती है। कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इसका असर दो से तीन दिनों तक Jharkhand में रह सकता है। शनिवार को आकाश में बादल छाए रहे। मौसम विभाग ने 10 फरवरी को बारिश की संभावना जताई है। इस दौरान राज्य के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। हालांकि 5 से 9 फरवरी तक मौसम मुख्यतः साफ रहेगा। Jharkhand में बजट सत्र के तुरंत बाद होगा पंचायत चुनाव। राज्य में पंचायत चुनाव कराने के लिए 5 जनवरी को चुनाव आयोग द्वारा प्रकाशित की गई नई मतदाता सूची के विखंडन का काम पूरा हो गया है। 31 जनवरी को मतदाता सूची का प्रारूप प्रकाशन कर आपत्तियां आमंत्रित की गई है। 7 फरवरी को अंतिम मतदाता सूची का प्रकाशन कर लिया जाएगा। संशोधित मतदाता सूची में छः लाख बयालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस मतदाता बढ़ गए हैं। पंचायत चुनाव में कुल दो करोड़ चौवालीस लाख तिहत्तर हज़ार नौ सौ सैंतीस मतदाता वोट डालेंगे। इसमें एक करोड़ छब्बीस लाख तेरह हज़ार दो सौ उन्नीस पुरुष, वहीं एक करोड़ अठारह लाख साठ हज़ार चार सौ बयालीस महिला व दो सौ छिहत्तर थर्ड जेंडर हैं। Jharkhand में मुआवजे की घोषणा के बाद भी कोरोना के मृत परिजनों ने नहीं किया दावा। राज्य में कोरोना से अब तक तिरपन हजार आठ संक्रमित की मौत हो चुकी है। कोरोना से मृत व्यक्ति के परिवार को सरकार पचास हजार रुपये मुआवजा देने की घोषणा भी कर चुकी है।
इसकी प्रक्रिया चल रही है। सरकारी और निजी अस्पताल में कोरोना से मृत व्यक्ति का आंकड़ा राज्य सरकार के पास मौजूद है। इसके हिसाब से मुआवजे की सूची तैयार की गई है, लेकिन अभी तक किसी भी परिवार ने मुआवजे के लिए दावा ही नहीं किया है। दावा करने पर उसकी पुष्टि के लिए जिलों में कमेटी बनाई गई है। इस कमेटी द्वारा दावे की पुष्टि किए जाने पर सरकार मुआवजा राशि देगी। मैट्रिक इंटर परीक्षा होली के बाद लेने की तैयारी। राज्य में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा मार्च में होली के बाद शुरू हो सकती है। परीक्षा पिछले वर्ष सितंबर में जारी दिशा निर्देश के अनुरूप ही होगी। परीक्षा के प्रारूप में कोई बदलाव नहीं होगा। शिक्षा विभाग द्वारा पूर्व में घोषित प्रारूप के अनुरूप ही दोनों टर्म की परीक्षा ली जाएगी, लेकिन अब दोनों टर्म की परीक्षा एक साथ होगी। परीक्षा के प्रारूप को लेकर शुक्रवार को शिक्षा सचिव राजेश कुमार शर्मा ने विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक भी की है। बसंत पंचमी पर मां शारदे की भक्ति में लीन हुआ झारखंड। झारखंड में बसंत पंचमी धूमधाम से मनाई गई। शनिवार को अहले सुबह से ही विभिन्न पूजा पंडाल, स्कूल, कॉलेज, शिक्षण संस्थान में छात्रों द्वारा प्रतिमा स्थापित करके विधिवत पूजा की गई। सुबह में आसमान में काले बादल छाए हुए थे। खराब मौसम रहने के बावजूद सरस्वती मां के भक्तों में उत्साह चरम पर था। पूरा शहर व जिला भक्तिमय हो गया। विभिन्न पूजा समितियों द्वारा आकर्षक थीम पर प्रतिमा स्थापित करके पूजा किया गया। अफ्रीकी देश माली में फंसे झारखंड के छह मजदूरों की हुई वतन वापसी। अफ्रीकी देश माली में फंसे मजदूरों का एक जत्था शनिवार को विमान सेवा से तीन बजे रांची पहुंचा, जिसमें छह मजदूर सकुशल अपने वतन लौट आए हैं। मजदूरों के चेहरे पर वतन लौटने की खुशी साफ साफ दिख रही थी। इनमें गिरिडीह जिले के बगोदर प्रखंड के तिरला के दिलीप महतो भी शामिल हैं। इन मजदूरों ने भारत सरकार और झारखंड सरकार के प्रति आभार जताया। मजदूरों ने अपना दर्द साझा करते हुए कहा कि ये दिन यातनाओं से भरे थे। आपको बता दें कि झारखंड से कुल 33 मजदूर माली गए हुए थे। दक्षिण पूर्व रेलवे की जीएम अर्चना जोशी ने चक्रधरपुर रेल मंडल का किया दौरा। दक्षिण पूर्व रेलवे की महाप्रबंधक अर्चना जोशी शुक्रवार को चक्रधरपुर रेल मंडल में करीब 110 किलोमीटर करमपदा, राजरा, बिमलागढ़, वरसुआ व बंडामुंडा रेल खंड का निरीक्षण किया। सुबह करीब पाँच बजे विशेष ट्रेन में चक्रधरपुर से किरीबुरू के लिए रवाना हुई, परंतु करमपदा रेलवे स्टेशन के समीप टावर वैगन बेपटरी होने के कारण रेल जीएम जोशी का किरीबुरू निरीक्षण का कार्यक्रम टल गया। दौरे के क्रम में वे रेल कर्मचारियों के परिजनों की समस्याओं से अवगत हुए। आज वे खरसावां दौरा पर हैं।
चतरा में नशा कारोबारियों की जब्त होगी संपत्ति। Jharkhand के चतरा जिला पुलिस नशा कारोबारियों के खिलाफ पूरी तरह नकेल कसने की तैयारी में है। मौत के सौदागर धंधा छोड़े या फिर बड़ी कार्रवाई के लिए तैयार रहे। पुलिस की यह कार्रवाई अफीम तस्करों को महंगी पड़ने वाली है। उन्हें अपनी संपत्ति से हाथ धोने पड़ सकती है। खासकर वैसे तस्करों को जो अफीम या ब्राउन शुगर तस्करी में दो बार जेल की हवा खा चुके हैं। पुलिस उनकी संपत्ति को जब्त कर सकती है। Jharkhand में कोरोना के चार सौ उनचास नए केस मिले हैं, जबकि 715 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस सौ नब्बे है। भारत में अंठानवे हज़ार नौ सौ दस नए केस मिले हैं, जबकि एक लाख संतानवे हज़ार नौ सौ नौ मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बारह लाख छब्बीस हज़ार दो सौ पंद्रह है। Jharkhand के हर प्रखंड में एक गांव गोद लेंगे बैंक। Jharkhand में कार्यरत सार्वजनिक क्षेत्र के सभी बैंक प्रत्येक प्रखंड का कम से कम एक गांव गोद लेंगे। बैंक इन गांवों को गोद लेकर वहां तमाम बैंकिंग सुविधाएं सुनिश्चित करेंगे। Jharkhand में राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति के तत्वावधान में सभी पीएसयू बैंक सभी जिलों के सभी प्रखंडों में वित्तीय समावेशन, सामाजिक सुरक्षा योजनाएं, ऋण प्रवाह, डिजिटल बैंकिंग आदि समस्त बैंकिंग सुविधाएं प्रदान करेंगे। Jharkhand के समस्त दो सौ चौंसठ प्रखंड में कौन कितने गांवों को गोद लेगा, यह भी तय कर दिया गया है। भवनों के नियमितीकरण को लेकर राजनीतिक दलों से सामूहिक पहल की अपील। राज्य में वर्षों पहले नियमित भवनों को रेगुलाइज करने के मुद्दे को लेकर Jharkhand चैम्बर ने शनिवार को पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी के साथ उनके आवास में बैठक की। इस दौरान चैम्बर ने इस समस्या पर सभी राजनीतिक दलों से दलगत भावना से ऊपर उठकर सामूहिक पहल करने की अपील की, ताकि लोगों की समस्याओं का समाधान हो सके। चैम्बर अध्यक्ष धीरज तनेजा ने कहा कि नगर निगम द्वारा नियमित अंतराल पर भवनों को सील करने व तोड़ने को लेकर दिए जाने वाले नोटिस से लोगों की चिंता बढ़ी है। चैम्बर ने बताया कि इस मुद्दे पर मुख्यमंत्री hemant सोरेन से भी मुलाकात की योजना बनाई गई है। मोरहाबादी के दुकानदारों ने निगम को दिया बहत्तर घंटे का अल्टीमेटम। मोरहाबादी के सैकड़ों दुकानदार ने शनिवार को दुकान खोलने को लेकर Ranchi नगर निगम को बहत्तर घंटे का अल्टीमेटम दिया है। दुकानदारों ने कहा है कि अगर सोमवार तक निगम की ओर से वैकल्पिक जगह मुहैया नहीं कराई गई तो अपनी रोजी रोटी व परिवार के भरण पोषण के लिए मंगलवार से वे जबरन दुकान खोलेंगे, फिर चाहे प्रशासन उन्हें गोली ही क्यों न मार दे। उनका कहना है कि भूख से मरने से बेहतर है कि वे गोली खाकर मर जाएं।
विश्वविद्यालयों व कॉलेजों में कल से ऑफलाइन कक्षाएं शुरू होंगी। विश्वविद्यालयों व कॉलेजों में राज्य सरकार की नई कोविड गाइडलाइन के तहत ऑफलाइन कक्षाएं सोमवार से शुरू हो जाएंगी। रांची विश्वविद्यालय ने 2 फरवरी से ही ऑफलाइन कक्षाएं शुरू करने का निर्देश जारी कर दिया था, लेकिन इसके ज़्यादातर स्नातकोत्तर विभागों व कॉलेजों में 7 फरवरी से ऑफलाइन कक्षाएं शुरू होने जा रही है। वहीं केंद्रीय विश्वविद्यालय झारखंड में सभी कक्षाएं और बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में स्नातक की कक्षाएं 14 फरवरी से ऑफलाइन चलेंगी। सेना का फर्जी ज्वाइनिंग लेटर देकर युवाओं को किया क्वारंटीन। धुर्वा पुलिस ने सीआरपीएफ में नौकरी दिलाने के नाम पर दो युवकों को गिरफ्तार कर पूछताछ कर रही है। सीआरपीएफ में नौकरी दिलाने के नाम पर गिरफ्तार युवक संतोष और प्रेम मंडल अब तक दो करोड़ से ज़्यादा की ठगी कर चुके हैं। पुलिस की पूछताछ में और भी कई लोगों के नाम सामने आए हैं जिनकी तलाश पुलिस कर रही है। संतोष और प्रेम मंडल बैंकिंग वर्चस्व को अपना निशाना बनाता था और नौकरी दिलाने का झांसा देकर ठगी करता था। सेरोगेसी के लिए झारखंड से आदिवासी लड़कियां की होती है तस्करी। मानव तस्करों के निशाने पर सबसे अधिक नाबालिग लड़कियां हैं। इसका खुलासा पुलिस अनुसंधान व गिरफ्तार मानव तस्करों ने भी किया है। पूर्व में झारखंड की लड़कियों की तस्करी के मामले में एक तथ्य यह भी सामने आ चुका है कि यहाँ की लड़कियों की तस्करी सेरोगेसी के लिए भी होता है। पूर्व में गुमला के चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के पास ऐसे मामले सामने आ चुके हैं। दो ऐसी लड़कियां सामने आई थी जिन्होंने यह स्वीकारा था कि उन्हें काम कराने के लिए मानव तस्कर ले गए थे, लेकिन वहां उनसे सेरोगेसी के माध्यम से बच्चा पैदा करवाया जाता था। एक ने दस तो दूसरी ने छह बच्चा पैदा करने की बात भी स्वीकारी थी। इस मामले में कानूनी कार्रवाई भी हुई थी और मानव तस्करी का आरोपित गिरफ्तार भी किया गया था। सरजू राय ने चेताया, गलत बयानी नहीं करे रघुवर। विधायक सरजू राय ने 2016 में राज्य स्थापना दिवस पर ट्रॉफी और टी शर्ट खरीदने तथा जमशेदपुर और रांची में सुनिधि चौहान के कार्यक्रम के आरोपों की जांच भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो से कराने से सरकार के निर्णय पर की गई पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की टिप्पणी गलत बयानी बताया है। सरजू राय ने कहा है कि रघुवर दास जांच को राजनीतिक रंग देने की कोशिश कर रहे हैं। सरजू राय ने कहा कि रघुवर दास कह रहे हैं कि इस मामले में उन्हें क्लीन चिट मिल चुकी है। वे खुद आधा सच बता रहे हैं और इसके लिए मुख्यमंत्री को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं और जांच को राजनीतिक रंग दे रहे हैं। अमन श्रीवास्तव तक रंगदारी का रुपया पहुंचाने वाला अपराधी गिरफ्तार। आतंकवाद निरोधी दस्ता झारखंड की टीम ने शुक्रवार को कुख्यात अपराधी अमन श्रीवास्तव के सक्रिय सहयोगी संदीप प्रसाद उर्फ अविनाश उर्फ विनोद उर्फ आशीष उर्फ प्रमोद को रांची के रातू चकटपुर स्थित आवास से गिरफ्तार कर लिया है। छापेमारी में एटीएस ने उसके आवास से रंगदारी के रुपए वसूले गए बत्तीस लाख तिरासी सौ रुपये बरामद किए।
इसके अलावे एटीएस ने उसके घर से रंगदारी वसूली से संबंधित महत्वपूर्ण कागजात, पाँच मोबाइल, एक राउटर और दो एटीएम कार्ड भी बरामद किया है। एनएचएम कर्मियों के मानदेय में पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी। Jharkhand में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत कार्यरत कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। उनके मानदेय में पाँच फीसदी की वृद्धि की गई है। राज्य में एनएचएम के अधीन अनुबंध पर कार्यरत नौ हज़ार से अधिक कर्मियों को इसका लाभ मिलेगा। यह लाभ एक अप्रैल 2021 से देय होगा। मानदेय में बढ़ोतरी के प्रस्ताव को भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से पहले ही स्वीकृति दी जा चुकी है। इस स्वीकृति के आलोक में Jharkhand ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन समिति के अपर अभियान निदेशक विद्यानंद शर्मा पंकज ने शुक्रवार को मानदेय में बढ़ोतरी का आदेश जारी कर दिया है। Ranchi की फलक फातिमा को राष्ट्रीय प्रेरणा दूत पुरस्कार। Ranchi विश्वविद्यालय की छात्रा और एनएसएस की स्वयंसेवक फलक फातिमा को समाज में उत्कृष्ट कार्य करने और युवाओं को प्रेरणा देने के लिए राष्ट्रीय प्रेरणा दूत पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तीन फरवरी को बिहार में आयोजित फेस ऑफ फ्यूचर इंडिया कार्यक्रम में फलक को सम्मानित किया गया है। हिमालय परिवार ने चढ़ाया बाबा को तिलक। बसंत पंचमी पर हिमालय परिवार ने शनिवार को पहाड़ी बाबा का तिलक चढ़ाया। पहाड़ी मंदिर में नेगचार और अन्य धार्मिक अनुष्ठान के बीच तिलक उत्सव संपन्न हुआ। इस मौके पर हिमालय परिवार के अलावा पहाड़ी बाबा पक्ष से Ranchi पहाड़ी मंदिर विकास समिति और श्री शिव बारात आयोजन समिति के सदस्य एवं श्रद्धालु मौजूद रहे। दोनों पक्ष के मिलन के बाद तिलक चढ़ाने की रस्म की अदाई हुई। लाइट हाउस प्रोजेक्ट के लिए आवेदक 9 फरवरी तक जमा करें कागजात। राजधानी के धुरवा में लाइट हाउस प्रोजेक्ट के तहत बन रहे आवासों के आवंटन के लिए कुल पंद्रह सौ इक्कीस लोगों ने आवेदन किया है, जबकि निगम की ओर से एक हज़ार आठ आवंटन किया जाना है। इसे लेकर निगम ने एक आम सूचना जारी की है, जिसमें बताया कि Ranchi नगर निगम की ओर से जरूरी कागजात नहीं देने वाले पेंडिंग आवेदनों की सूची जारी की गई है, जो वेबसाइट पर उपलब्ध है। उनके मुताबिक जिन आवेदकों का नाम पेंडिंग सूची में है, वैसे आवेदकों को वांछित दस्तावेज, आय प्रमाण पत्र, वोटर आईडी कार्ड के साथ पावती पर्ची की छाया प्रति संलग्न करते हुए निगम कार्यालय में जमा करना है। बादल पत्रलेख ने विद्यालय भवन का किया शिलान्यास। देवघर के सारवा प्रखंड क्षेत्र के उच्च विद्यालय जियाखाड़ा में शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा निर्मित होने वाले दस अतिरिक्त वर्ग कक्ष का शिलान्यास कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने शनिवार को नारियल फोड़कर किया। उन्होंने कहा कि क्षेत्र के दूरदराज छात्र छात्राओं को पठन पाठन को लेकर कई किलोमीटर दूरी तय कर अन्यत्र उच्च शिक्षा के लिए जाना पड़ता था, जिसमें छात्राओं को अधिकतर परेशानी का सामना करना पड़ता था।
Jharkhand में पहली बार हत्या केस में कोर्ट ने नाबालिग को सुनाई उम्र कैद की सजा। Jharkhand के धनबाद में कोर्ट ने हत्या के एक मामले में नाबालिग को दोषी करार देते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई। राज्य में यह पहला मामला है जब किसी नाबालिग को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। आरोपी का उम्र सत्रह साल का है। धनबाद के झरिया के रहने वाले रामचंद्र साव के छोटे बेटे सौरभ की हत्या कर दी गई थी। उनतीस जुलाई 2017 को सौरभ सत्रह साल के पिता की ओर से झरिया थाने में आरोपी एवं उसके अन्य साथियों को आरोपी बनाते हुए हत्या की प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। आईसीएसई बोर्ड दसवीं बारहवीं के परिणाम इसी महीने हो सकते हैं घोषित। Council for the Indian School Certificate Examination जल्द ही कक्षा दसवीं और बारहवीं परीक्षा सेमेस्टर वन के परिणाम घोषित कर सकता है। हालांकि अभी तारीख की आधिकारिक रूप से घोषणा नहीं की गई, लेकिन माना जा रहा है कि ये इस महीने के शुरू में घोषित किया जा सकता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.